Hello friends, welcome back to my channel. आज स्वागत है आपका आपके अपने channel the educator Nimisha में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ NCERT क्लास थर्ड का एक नया चैप्टर mysillysister. जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, my means मेरा, सिली मीन्स होता है मूर्ख भी कह सकते हैं, नासमझ भी कह सकते हैं, और सिस्टर मीन्स बहन। तो mysillysister यानी मेरी मूर्ख बहन या मेरी नासमझ बहन। तो चलिए देखते हैं क्या होता है इस चैप्टर में। जैसा कि आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है कि इस चैप्टर में एक लड़की भी है, एक लड़का भी है और यहाँ पर उनकी माँ भी दिखाई दे रही है। तो चलिए देखते हैं इनके बीच में बीच में क्या बातचीत होती है। Mother, your baby is silly, she is so very childish. माँ, आपका बेबी, बेबी किसे कहते हैं बच्चों? बेबी कहते हैं बच्चे को। Your baby is silly, आपका बेबी मूर्ख है। सिली मीन्स मूर्ख। She is so very childish, वह बहुत बचकानी भी है। चाइल्डिश कहते हैं बचकानी को, बचकानी यानी जो बच्चों जैसी हरकतें करता है। She does not know the difference between the lights in the streets and the bright stars. वो नहीं जानती अंतर, डिफरेंस मीन्स अंतर, बिटवीन मीन्स बीच में, स्ट्रीट मीन्स होता है सड़क और ब्राइट मतलब चमकीले, स्टार्स मीन्स तारे। वो नहीं जानती अंतर किनके बीच में, जो सड़क पर चलने वाली लाइटें होती हैं और चमकीले तारों के बीच में। वो चमकीले तारों और सड़क पर चलने वाली लाइटों के बीच में अंतर को नहीं जानती। When we play with pebbles, जब हम पेबल्स के साथ, पेबल्स किसे कहते हैं? पेबल्स कहते हैं पत्थरों को। जब हम पेबल्स के साथ खेलते हैं, she thinks they they are real food, वे समझती है कि ये सच में खाना है। She even tries to put them into her mouth, वो क्या करती है? कोशिश करती है, ट्राई मीन्स कोशिश करना, to put them into her mouth, उन्हें अपने मुख में रखने की कोशिश करती है। चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। फिर वो भाई कहता है, when I open a book before her and ask her to learn her A B C, मतलब when I open a book before her, जब मैं उसके सामने उसकी किताबें खोलता हूँ, एंड आस्क हर, और उससे कहता हूँ, to learn her A B C, अपनी ए बी सी याद करने के लिए, she tears the pages. Tears means क्या होता है? फाड़ना, और पेजेस मतलब पे, पेज, पन्ने, जो कॉपी के पन्ने या किताब के पन्ने, विद हर हैंड्स, अपने हाथों से, and roars with joy at nothing. Roars means होता है दहाड़ना, जॉय मीन्स खुशी से या मज़े से, नथिंग मतलब बिना किसी कारण के, है ना। तो क्या हुआ, सी टीयर्स द पेजेस, वो अपने पेज, किताब के पेजों को फाड़ देती है, अपने हाथों से फाड़ देती है और बिना किसी कारण के खुशी से चिल्लाती है।
This is your baby's way of doing her lessons. ये तुम्हारे बच्चे का तरीका है, वे मीन्स रास्ता या तरीका है, ऑफ डूइंग हर लेसन्स, अपने लेसन्स को करने का। तो देखिए यहाँ पर एक भाई अपनी बहन की शिकायत अपनी मम्मी से कर रहा है। तो यहाँ पे ये देखिए अब उसने दिखाया हुआ भी है कि देखिए वो क्या कर रही है बच्ची, बच्ची किताब के पेजों को फाड़ कर खुश हो रही है। चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे ये देखिए नेक्स्ट क्या होता है। When I shake my head at her in anger and scold her, और when I shake her her, shake means हिलाना, my head means सिर। When I shake my head at her in anger, anger means क्रोध से, जब मैं अपना सर हिलाता हूँ, उसके सामने अपना सिर हिलाता हूँ, किससे, क्रोध से, एंड स्कॉल्ड हर, और उसे डांटता हूँ, स्कॉल्ड मीन्स डांटना, और call her naughty, naughty means शैतान, और उसे शैतान कहता हूँ। सी लाफ्स, वो क्या करती है, हंसती है, लाफ्स मीन्स क्या होता है, हंसना, एंड थिंक्स, और सोचती है, it great fun, यह क्या है, बहुत बड़ा मजाक है। नेक्स्ट पे देखिए क्या होता है। Everybody knows that father is away. Everybody मतलब सभी लोग, नोज मतलब जानते हैं, एवरीबडी नोज सभी जानते हैं, that father is away, पापा दूर हैं। बट समटाइम्स, लेकिन कभी-कभी, I call out father playfully, मैं कभी-कभी खेल-खेल में अपने पापा को बुलाता हूँ। सी लुक्स क्विकली, वो एकदम से देखती है, अबाउट हर इन एक्साइटमेंट, वह उत्सुकता से एकदम से देखती है, and thinks that father is near, और सोचती है कि पापा पास में हैं। देखिए आगे क्या होता है। Sometimes I hold a class with the donkeys that our washerman brings to carry away the dirty clothes. कभी कभी I hold a class, मैं क्लास लेता हूँ किसकी, विद the donkeys. डंकीज किसको कहते हैं, डंकी कहते हैं गधे को। मैं गधों की क्लास लेता हूँ कब, that our washerman brings. Washerman किसको कहते हैं, धोबी को। जब वो जो वॉशरमैन है वो brings to carry away the dirty clothes. Washerman dirty clothes यानी गंदे कपड़ों को ले जाने के लिए जिन गधों को लेकर आता है तब मैं उनकी क्या लेता हूँ, कभी-कभी क्लास लेता हूँ। I warn her that I am the school master. मैंने उसे चेतावनी दी, किसको, अपनी बहन को चेतावनी दी, that I am the school master, मैं कौन हूँ, स्कूल का मास्टर हूँ। And that she better not make any, not make any noise, और उससे कहता हूँ कि अच्छा होगा कि वो किसी प्रकार का शोर, नॉइस मीन्स क्या होता है, शोर करना, किसी प्रकार का शोर ना करे। Only then she keep quiet, quiet means शांत, केवल तभी वह क्या होती है, शांत होती है। I insist that she should call me dada, मैं उसे इंसिस्ट करता हूँ कि वो मुझे क्या कहे, दादा कहे।
आगे देखिए क्या होता है। Your baby wants to catch the moon. आपका बच्चा क्या पकड़ना चाहता है? कैच, कैच मीन्स पकड़ना, मून मीन्स चांद। आपका बच्चा चांद को पकड़ना चाहता है। शी इज रियली फनी, वह बहुत मज़ेदार है। मदर, माँ, योर बेबी इज सिली, आपका बच्चा मूर्ख है। शी इज वेरी चाइल्डिश, वह बहुत बचकाना है। तो ये पूरा चैप्टर मैंने आपको अभी हिंदी में बताया, समझाया। जो बहुत प्यारा चैप्टर है, बहुत अच्छा चैप्टर है। चलिए इसके न्यू वर्ड्स को देख लेते हैं। The first one is childish. Childish का मीन होता है बचकाना। पेबल, पेबल हम कहते हैं छोटे छोटे पत्थर को। डंकी, डंकी मीन्स गधा। डर्टी, डर्टी का मीन्स होता है गंदा। एंगर, एंगर मीन्स गुस्सा। एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट का मीन्स होता है उत्सुकता। प्लेफुल, प्लेफुल का मीन्स है खुल, खेल खेल में, ठीक है। और नॉटी मीन्स, नॉटी मीन्स होता है शैतान। वॉशरमैन, वॉशरमैन यानी कपड़े धोने वाला धोबी। तो ये इसके न्यू वर्ड्स थे। चलिए अब चलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स पर। The first question is what does the baby do with the pebbles? And answer is the baby thinks that the pebbles are real food. She tries to put them in her mouth. Next question देखते हैं क्या है। What does the baby do with the book? The baby tears the pages of the book. Next question पे चलते हैं। When does the baby laugh? Answer, the baby laughs when her brother scolds her. ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? एक क्वेश्चन और है इसमें। The next question is why does the washerman brings donkeys? Why does the washerman bring donkeys? And the answer is the washerman brings donkeys to carry away the dirty clothes. तो ये इसका आंसर हो गया। इसके अलावा दो क्वेश्चन और इसके अंदर हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है what is the funniest thing the baby does? तो इसका आंसर होगा when her brother shakes his head at her in anger and scolds her और call her naughty, she laughs. This is the funniest thing the baby does. तो इसमें आंसर आपका कुछ और भी हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Do you think the baby sister is really silly? Why? Answer होगा the baby sister is not really silly, she is very small, she does not know what is right and what is wrong. तो इस क्वेश्चन में, इस चैप्टर में ये कुछ क्वेश्चन आंसर थे जिनके आंसर मैंने आपको दिए। अब चलिए चलते हैं एक्सरसाइज पर।
फर्स्ट है fill in the blanks to spell words from the story. तो स्टोरी में से आपको कुछ वर्ड्स यहाँ पर दिए गए हैं, इन वर्ड्स में आपको क्या करना है, अल्फ़ाबेट्स लिखकर, लेटर्स लिखकर इस वर्ड को कंप्लीट करना है। आपको देखते ही पता चल जाएगा कि पहला वर्ड है सिली, और सिली की स्पेलिंग क्या होती है, देखिए मैं लिख देती हूँ एस आई, यहाँ पर क्या आ जाएगा, एल एल, सिली हो जाएगा। नेक्स्ट है पेबल्स, पेबल्स की स्पेलिंग क्या होगी, पी ई और B B L E S, pebbles हो जाएगी। Streets, S T double E T S, streets हो जाएगा। Scold, S C O L D, scold. Lessons, L E double S O N S, lessons हो जाएगा। Naughty, N A U G H T Y, naughty. Excitement, E X C I, excite, excite, E X C I T E, excitement, M E N T, ment हो जाएगा। तो ये इस तरीके से आपकी एक्सरसाइज हो जाएगी। आगे चलते हैं, देखिए एक रह गया, इसमें क्या आ जाएगा, donkey, D O N K E Y, donkey. Next पर चलते हैं। नेक्स्ट है write similar words from the story, write similar words from the story. यहाँ कुछ वर्ड्स दिए हैं, इन वर्ड्स के सिमिलर मीनिंग वाले वर्ड्स आपको स्टोरी में मिलेंगे, तो आपको उसको ढूंढ कर लिखना है। तो फुलिश, फुलिश मीन्स भी मूर्ख होता है, और स्टोरी में आपको क्या वर्ड मिला था, सिली, और सिली मीन्स भी होता है मूर्ख, तो सिली हो जाएगा। स्टोन्स, स्टोन्स किसको कहते हैं, स्टोरी में स्टोन्स आपको बताया था मैंने कि पेबल्स होते हैं, पेबल्स को भी हम क्या कहते हैं, स्टोन कहते हैं, तो पेबल्स हो जाएगा। मिस्चीवियस, मिस्चीवियस का हो जाएगा नॉटी, तो आप लिख देंगे naughty, N A U G H T Y. अभी नॉटी की स्पेलिंग हमने अभी भी लिखी थी। और फैच का मीनिंग हो जाएगा ब्रिंग, तो यहाँ पे आप B R I N G, bring हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, थर्ड वाला क्या है, देखिए fill in the blanks with words from the box. तो यहाँ पे आपको बॉक्स में कुछ वर्ड्स दिए हैं, चिल्ड्रन, दे और बेल। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या लिखना होगा, the children are playing in the field. तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, चिल्ड्रन आ जाएगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा आपका children, children are playing in the field. जब एक बार चिल्ड्रन यूज़ हो गया तो अब यहाँ पे आप क्या यूज़ करेंगे, प्रोनाउन यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्या प्रोनाउन है, दे। तो, तो the children are playing in the field, they are happy. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपका दे, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट पे है कि फिर, फिर से यहाँ पर प्रोनाउन यूज़ करेंगे हम, फिर हम ये लिखेंगे they are playing catch me if you can. तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, यहाँ पे भी आएगा दे। तो यहाँ पे क्या आएगा, देखिए the dash has rung rung it is the time for lessons. तो यहाँ पे आएगा the bell, bell आ जाएगा आपका यहाँ पे। तो इस तरीके से आपकी एक्सरसाइज पूरी हो जाएगी। नेक्स्ट पे चलते हैं।
Fourth question is fill in the blanks. One child many, यहाँ पे आपको सिंगुलर नाउन दिया हुआ है, आपको इसे प्लूरल में चेंज करना है। तो चाइल्ड का प्लूरल क्या होगा? चिल्ड्रन। तो देखिए मैं यहाँ पे लिख देती हूँ children, C H I L D R E N, children हो गया, ठीक है, आर ई एन चिल्ड्रन हो गया। नेक्स्ट है वन फॉक्स मैनी फॉक्सेस, तो यहाँ पे आ जाएगा foxes, F O X E S, foxes हो गया। नेक्स्ट है वन डक मैनी डक्स हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा D U C K S, ducks हो जाएगा। वन गूज मैनी गीज हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका G double E S E geese हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका question number five, add full to make a word. देखिए ये इजी एक्सरसाइज है, इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको सिंपल जो वर्ड दिया है उसमें फुल जोड़ देना है। कैसे? द चिल्ड्रन आर प्ले की जगह हो जाएगा प्लेफुल। तो स्पेलिंग क्या हो जाएगी? स्पेलिंग हो जाएगी, मैं एक करके दिखाती हूँ, देखिए playful, P L A Y F U L, बस ऐसे ही आपको सारे वर्ड्स के साथ एफ यू एल लगा देना है। The flowers are beautiful, the books are useful, the vegetables are plentiful. ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है, देखिए उसी तरीके से जहाँ से वहाँ पे एफ यू एल लगाना था उसी तरह से यहाँ पे आपको एल वाई लगाना है। Add L Y to make a word. तो the new shoes are lovely, तो यहाँ स्पेलिंग क्या हो जाएगी, स्पेलिंग हो जाएगी आपकी L O V E L Y, lovely. ठीक है, और he is real, real smart लिखा है, ही इज स्मार्ट, तो रियल ही हो जाएगा, R E A L L Y, really हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलिए क्या है, वी शुड ईट डैश, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, slowly, S L O W L Y, slowly हो जाएगा। लेट अस सिंग सॉफ्ट, तो यहाँ पे आ जाएगा सॉफ्टली। ठीक है, तो इस तरीके से आपकी ये एक्सरसाइज हो जाएगी। नेक्स्ट पे चलते हैं। सेवेंथ है add I S S to make a new word. तो first one is that girl is always crying, she is child, तो यहाँ पे लिखेंगे हम शी इज चाइल्डिश, और चाइल्डिश को कैसे लिखेंगे, C H I L D I S H, childish. तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स में अलग अलग तरीके के अल्फ़ाबेट्स को लिखकर नए शब्द लिखने बताए गए हैं। जैसे यहाँ पे I S H जोड़ दिया, इससे पहले आपने एफ यू एल जोड़ा था, उससे पहले आपने एक और जोड़ के आपने बनाया था, एल वाई जोड़ के बनाया था। तो इस तरीके से यहाँ पे नए नए वर्ड्स आपको बनाने सिखाए जा रहे हैं। I slipped on a banana peel, I feel foolish, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, foolish, F double O L I S H, foolish. और then next question is mysillysister is baby, तो यहाँ पे B A B Y I S H, babyish हो जाएगा। तो इस तरीके से आपकी एक्सरसाइज पूरी हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, Let's write. Write five sentences on how you help at home. तो यहाँ पर आपको अपनी मर्जी से अपनी मदर के साथ, फादर के साथ, ब्रदर के साथ, सिस्टर के साथ किस तरीके से आप उनकी हेल्प करते हैं ये आप लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आपकी ये एक्सरसाइज पूरी हो जाएगी। यदि आपको आप मेरे एक्सप्लेनेशंस, क्वेश्चन आंसर्स पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अधिक से अधिक संख्या में इसे शेयर करिए। मैं समय समय पर आपके लिए नए नए वीडियोज़ लेकर इसी तरीके से आती रहूँगी। आप सभी के प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.